दोस्तों क्या आपको पता है कि चाइना आज रेशियन वैगनर ग्रूप प्राइवेट मिलिटरी स्ट्राटजी को कौपी कर रहा है। देखे चाइना ने आफ्रीका में हेवी इन्वेस्टमेंट कर रखी हैं। चाहे कॉंगो में कोबाल्ट माइन्स हो या फिर जंबाबवे में निकल माइन्स। चाइना आज लार्ज नंबर्स ओफ आफ्रिकन माइन्स को कंट्रोल करता है। देखे युक्रेन वार्ज से पहले आफ्रीका को वैगनर ग्रोप या फ्रेंच प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर्स डॉमिनेट करते थे। और इनी प्राइवेट मिलिटरी ग्रोप की सर्विस को चाइनीज एंटिटीज अपनी इन्वेस्टमेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए यूज करती थी। लेकिन उक्रीन इन्वेजन के बाद से ही वैगनर ग्रोप क्रीमिया एंटोनास्क रीजन में बिजी हो गया है और चाइना को अपनी खुद की प्राइवेट मिलिटरी को पुश करना पड़ रहा है। जिसमें से प्रोमिनेंट है चाइना का फ्रेंटियर सर्विस ग्रोप जिसके वैगनर ग्रोप और यूज बेस्ट ब्लैक वाटर्स के साथ टाइज एक ओपन सीक्रिट हैं। और ये चाइनीज प्राइवेट मिलिटरी आज एफ्रिका में चाइनीज इन्विस्टमेंट को प्रोटेक्ट कर रही हैं। तो दोस्तों कमेंट्स में जरूर बताएं कि क्या इंडिया भी आज कोई प्राइवेट मिलिटरी क्रुप ऑपरेट करता है या नहीं।